हेलो बच्चा पार्टी, क्या हालचाल, कैसे हो? और बहुत बड़ा अपडेट अभी आया है सुप्रीम कोर्ट की वजह से। जिन पंद्रह बच्चों को ग्रेस मार्क दिया गया था बच्चों, सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया, डिसीजन आया है कि इन सारे बच्चों का दोबारा से री नीट होगा, मतलब ग्रेस मार्क को रद्द कर दिया गया है, ठीक। और शायद 23 जून को री नीट का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो केवल पंद्रह बच्चों का ही री नीट का एग्ज़ाम होगा और चांस है कि 30 जून से पहले पहले रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाए। तो इस समय का बहुत बड़ा अपडेट है बच्चों कि एनटीए ने जो ग्रेस मार्क दिया था वो वापस कर लिया है और इन लोग का दोबारा एग्ज़ाम कराया जाएगा। तो जिन बच्चों का 650 से ऊपर आया था, अब उनको पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है, मिल तो जाएगा, लेकिन एक बार पंद्रह बच्चों का एग्ज़ाम हो जाने दो, फिर देखो कट ऑफ क्या बनती है। हो सकता है कि पाँच दस नंबर कम कट ऑफ गिरे, ताकि जो बच्चे 640, 635 हैं, मे भी उनको मिलने की प्रोबेबिलिटी, कॉलेज मिलने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहेगी बच्चों। तो एक बहुत बड़ा इन्फॉर्मेशन सोचें आपको बता दें। चलो बच्चों, बढ़िया से पढ़ाई करो, बाय बाय।